जैहिं सातियों स्वागत थे आपका सेलप इस्टेडी के लास है इस बिस्सुमिद जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हिंदी साहित टिर्की वीडियो है ना आज हम आपको ऐसे महत्पूर प्रस्ण याद करवाएंगे ऐसी फनी ट टेरrek बताएंगे कि आप जिंद्धी बर कभी नहीं खूल सकते हैं आप ने अट एकजाम की तयारी करें हैं पीजी टिक की तयारी कर रहे हैं या ल्तिग्रेट की एकजाम की तयारी कर रहे तो ये वीडियो आपके लिए है दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें ठीक है और सियर करना है आज मैं फ़नी ट्रिक से और रोज आपकी सुबह 9 बच के 40 मिनिट पर हिंदी साहित का ट्रिकी वीडियो आता है सेल्प स्टेडी के लासे इस पर तो जरूर जुड़ें ठीक ह स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो सबसे पहला जो हमारा प्रस्ण है वो है कबीरदास की भासा को पंचमेल खिचडी किसने कहा है अब 2 सेकंड दोस्तों आपको दिये जाते हैं आपको उत्तर बताना मैं आपको बता दूँ कि वीडियो में सबसे पहले आपक को टेस्ट करवाया जाएगा, फिर ट्रेक बताई जाएगी, ठीक है, तो कभीरदास की भासा को पंचमेल खिचडी किस ने कहा है, तो आपका बिलको सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, किस ने कहा है, उत्तर होगा स्याम सुन्दर दास ने, किस ने कहा, स्याम सुन्दर दास यानि कि आनम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा अब एक चीज बताना दोस्तों कि जो पंचमेल खिचड़ी बनेगी वो कैसी बनेगी सुन्दर बनेगी कि नहीं बनेगी सुन्दर बनेगी न तो पंचमेल खिचड़ी कौन बोलेगा स्याम सुंदर दास बोलेंगे न अब पंचमेल खिच्ड़ी है तो बहुत सुंदर बनेगी तो स्याम सुंदर दास यानि कि आपका आनम्मर जो है वो विल्को सही हो जाएगा ठीक है दोस्तो फनी ट्रिक से आद करवाएंगे आपको सिर्फ पूरा वीडियो देखना है सत्यवती कथा की रचनाकार कौन है अब चार विकल्प है दो सेकंड भी आपको दिये जाते हैं फिर मैं आपको फनी ट्रिक से याद भी करवादूँगा तो आपका बिल्को सही आंसर क्या हो जाएगा सत्यवती कथा के जो रचनाकार है दोस्तो वो कौन है इस्वरदास आपने बिल्को सही आंसर बताया इस्वरदास अब इसको कैसे याद रखना है दोस्तो एक चीज बताना कि जो इस्वर है इस्वर की जो कथा होती है वो कैसी होती है सत्थ होती की नहीं होती अब उत्तर तो आपके हाथ है है ना वो कैसी होती है सत्थ होती है इस्त्वर की कथा हमेशा सत्थ होती है तो सत्थ बती कथा की रचनाकार कौन होंगे इस्त्वरदार ठीक है इस प्रकार से हमें याद भी करना है दोस्तों अंगला जो सूपी काब धारा की पिर्थम रचना किसने माना है तो दो सेकंड में आपने अपना उत्तर बताया है दोस्तो किसने माना है हजारी प्रसाद दोवेदी यानि कि बेकल्प नम्मर जो सा है वो आपका बिल्कु सही हो जागा अब इसको कैसे याद रखोगे कि सत्वती कथा को सूपी काब धारा की पिर्थम रचना हजारी प्रसाद दोवेदी ने मना अब एक चीज बताना दोस्तो हमने पढ़ लिया कि सत्वती कथा इस्वरदास की रचना है है ना अब सत्वती कथा जब इस्वरदास की रचना है तो इसको ये एक बार नहीं पढ़ा जाएगा दोस्तों, इसको हजार बार पढ़ा जाएगा, कितने बार पढ़ा जाएगा, हजार बार पढ़ा जाएगा, तो सत्वती कथा को सूफी काब धारा की पर्थम रचना कौन मानेंगे, हजारी पर साथ दोएदी, क्योंको इसको हज बार पढ़ा जाएगा हम बोलते न क्रश्ण डीला हजार बार सुन रहे हैं रामाण हजार बार सुन रहे हैं रामचरेत मानस हजार क्यूंकि यह सत्त कथा है बैसे ही सत्त वती कथा इस्वरदास की रचना है और इसको हम हजार बार पढ़ेंगे ठीक है यह से याद रखना है दोस्तों अब आपको बताना है आलबार भक्तों की संक्या कितनी मानी है? तो दो सिक्न में आपको अपना उत्तर बताना है और आपका बिल्कुश सही आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका कितना बारा आलबार यहां पर क्या रहा है? आलवार वक्तों की संख्या कित्नी माने गई है यहनी कि जो आ नम्मर है वो आपका विल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला question देखते हैं दोस्तों अदोयत बाद की प्रवर्तक कौन मान जाती हैं अब दो सिकंड में आप अपना उत्तर बता देना फिर आपको ट्रिक से याद करवा देंगे हम तो आपका बिलकुस सही आंसर क्या होगा अदोयत बाद की प्रवर्तक तब आपका बिलकुस सही आंसर हो जाएगा क्या दोस्तों संकराचार यानि कि जो आनम्मर है वो बिलकुस सही है ठीक है और आपको पता है दोस्तों संकराचार से क्या वनेगा संकर जी और संकर जी दुनिया में कितने अदुत्ये हैं अदुत्ये हैं कि नहीं है कि बहुत सारे अदुत्य हैं दुनिया में संकर जी क्या है अदुत्य हैं तो अदुत बात के प्रवर्ट तक कौन होगे संकराचार ठीक है तो इस प्रकार सीयाद रखना है अंगला बताना है दोस्तो रेयदास के गुरू का नाम क्या था रेयदास तो आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा आपको बताना है दोस्तो रेदास के गुरू का नाम तो हम भी कहते हैं कि हम राम के दास बन कर रहेंगे हम राम के दास बन कर रहेंगे राम के चरणों में रहेंगे उनके दास रहेंगे तो रहदास के गुरू का नाम क्या था रामानन्द यानि कि जो आ नम्मर है वो बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है रामानन्द के कितने सिस्ष थे दोस्तो वारा सिस्ष थे ठीक है और इनके जो है एक सिस्ष थे कौन रहदास यानि कि रहदास के गुरू कौन थे रहमानंद थे ठीक है यह चीज़ यार रखने है दोस्तों अंगला बताना है अनुराग मासरी के रचनाकार कौन है चार विकल्फें दो सेकंड भी आपको दिये जाते है तो आपने बिलकुस सही बताया है दोस्तों अनुराग मतल कहते हैं और प्रेम की बांसरी बजाता है वो क्या करेगा है ना उसी को कहते हैं क्या मोहबत तो यहां से नूर मोहमद है ना हम बोलते हैं नूर जहां से प्यार करते थे वो नूर जहां से प्रेम करते थे ऐसे ही नूर महमद की रचना है अनुराग मासरी है ना क्योंकि यह मुहबबत करते थे काई से बांसुरी से तो अनुराग बांसुरी की रचना कार कौन होगे नूर मुहमद इस प्रकार से आपको याद रखना है अंगला बताना है दोस्तो रामचरित मानस में कितने कांड है रामचरित मानस दोस्तो जल्दी से बताना है आपका बिल्कुत सही अंसर क्या आ गया है राम चरित मानस है ना ये तुलसी दास जी की रचना है राम चरित मानस महा काब है ठीक है और इसमें कितने खंड हैं कितने कांड हैं तो साथ कांड हैं अब इसको कैसे याद रखोगे हैं तो राम चरित मानस दोस्तों आपको पता है कि राम के जीवन पर आधा रहे थे तुलशीदास जी की रचना है ठीक है और राम जी जब बन में जा रहे थे तो बहुत सारे लोग कहां जा रहे थे साथ जा रहे थे साथ तो तुलशीदास ने सोचा यार सब लोग साथ जा रहे थे तो राम जी रितमाना से भी साथ कांड रखेंगे है ना तो इ बिनाय पत्रिका की रचनाकार कौन है दोस्तों बिनाय पत्रिका अब एक चीज बताना दोस्तों कि संसार में सबसे जादा बिनाय राम जी की किसने की है बिनाय पूर्ण दोहे लिखे हैं बिनाय की है किसने की है तो वो की है दोस्तों किसने तुलशी दास जी ने तुलशी दा यानि कि जो आ नम्मर है वो बिलको सही है, है ना आपने सुना है, क्या सुना है, कि चित्र कूट के गाट में भई संतन की भीड, तुलसी दास चंदन घिसें, तलक देत रगवीर, दोस्तो जो बिनाय पत्री का है, ये ब्रज भासा में तुलसी दास जी की रचना है, याद तो अब एक चीज बताना दूस्तो, कि जो भक्त होते हैं, भक्त क्या करते हैं, आकास की और नब की और क्या करते हैं, और यासे भगवान को क्या करते हैं, नमस्कार करते हैं, कौन भक्त, कहा सिर करते हैं, नब की और, तो भक्त माल की रचना कार कौन होंगे, नब से नावा भक्त माल जो भक्त होते हैं वो नव की और सिर करके नमस्कार करते हैं तो भक्त से नाभा भक्त क्या करते हैं नव की और तो नाभादास है ना तो भक्त माल की रिचनाकार कौन है नाभादास ठीक है अगला प्रश्ण बताना है दोस्तों आपके भंबर गीत की रिचनाकार कौ बहावरे पढ़के जाती है, तो सबसे ज़्यादा वो देखती है, क्या देखती है, कि नंद कैसी है, नंद कैसी है, और अगर तेज हुई, तो सोचती है, नंद की भावर पढ़ जाती जल्दी, नंद की भावर जल्दी पढ़ जाती, तो भावर गीत की रचना कार कौन होगे नंद की भामर पढ़वाते हैं जल्दी तो नंद दास यानि की बानमर आपका बिल्कु सही होगा ठीक है भामर गीत नंद दास की रचना है ठीक है तो जो क्रश्न का अब धारा थी दोस्तो क्रश्न का अब धारा में सूर्दास जी के बाद नंद दास जी का नंबर आता था है अंगला बताना है रामाण महानाटक की रचनाकार कौन है मैं सिर्फ दोस्तो ट्रिक से याद करवा रहा हूँ बहुत सारी चीज़ें आपको बता सकता हूँ लेकिन रामाण मैं ट्रिक से याद करवा रहा हूँ ताक कि आपको याद हो जायती है तो रामाण महानाटक की रचन नहीं है हम बोलते हैं कि रामाड तो हमारी प्राण है प्राणों के समान है हम उसको पड़ते हैं उससे सार्थत्त ग्रण करते हैं तो हमारी क्या है प्राण तो रामाड महाना टक के रिचनकार कौन हो जाएंगे कौन होंगे अब आपको ही बताना है कि रामाड तो हमारी प्रा पूछा जाता है कि छंदों का आजायव घर किसे कहा जाता है तो आप बता देते हो के सवदात की राम चंद्रिका को ठीक है लेकिन राम चंद्रिका को छंदों का आजायव घर कहा किसने है तो एक चीज बताएं कि जिसने इस राम चंद्रिका का स्वरूप देखा होगा वो ही बता सकता है कि ये छंदों का जायव घर है अगर ये पुस्तक बंद है इसको देखकर आप बता सकते हूं कि इसकी अंदर क्या है नहीं बता सकते ना जिसने राम चंदरीका का स्वरूप देखा वही बताएगा कि ये छंदों का जायव घर है तो राम सरूप चतरवेदी इन्ह देखना है मदू मालती के रचनाकार कौन है मदू मालती आपने दोस्तों एक बो सुना होगा कि बैर कराते मंदर मस्जित और मेल कराती मदू साला एक सुना है ना आपने तो आपने देखा होगा कि समाज में कईया कैसे लोग होता है उनका मंझनई मधू से होता है कैसे होता है मंझन मदू से होता है मदू मालती के रचनाकार कौन होंगे मंझन होंगे ना मंझन यानम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा हमें टर्की याद करना है दोस्तो याद बस करने का माध्यम है कि हमारे मांड में कैसे वो फिट बैठती है याद होती अंगला बताना है दोस्तो आपको हिंदी भक्ती काब का प्रथम क्रांतिकारी पुरुसकरता कबीर है ये कथन किसका है हिंदी भक्ती काब का जो काब के प्रथम क्रांतिकारी पुरुसकरता कबीर है ये कथन किसका है तो ये चीज तो कौन बता देंगे बच्चे बता देंगे सबी को पता है कौन बता देंगे बच्चे भी बता देंगे कि हिंदी भक्ति काब के जो प्रतम क्रांतिकारी कभी हैं वो कबीर हैं बच्चा भी बता देगा साब क्योंकि भक्ती से उत्प्रोत थे कबीर दास ने समाज को फटका रहा और भक्ती से तो ये बच्चे बता देंगे तो बच्चन सेह का कतन होगा किसका होगा बच्चन सेह यानि कि जो आनम्मर है वो बिल्कु सही होगा हिंदी भक्ती काब का प्रिथम क्रांतिकारी पुरुसकर्ता कभीर है कि कथन किसका है वच्चन सेह का ठीक है इस प्रकार से कथन भी याद हो जाएंगे आपको आप बिल्कुल चिंता न करें निरंतर सीरिज देखना है रोज 9 वज के 30 मिनट पर आपकी रोज सुबह 9 वज के 30 मिनट पर टिर्की वीडियो होगा ठीक है तो जरूर देखें और रात्तरी 9 वज आपकी हिंदी साहित की बिस्तरित क्लास होती है तो उसको भी देखना है गुरू नानक का जन्म हुआ था तो कहा हुआ था दोस्तो सिक्क संपरदाय की प्रवर्तक माने जाते हैं गुरू ना अब यहाँ पर क्या आ रहा है नानक नाना आ रहा है तो ननकाना नानक ननकाना है ना इस प्रकार से तो गुरू नानक का जन्म हुआ था कहां पर ननकाना आनम्मर आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा अंगला बताना है दोस्तो नगेंदर के अनुसार प्रिथम सूपी काब रचना कौनसी है सूफी काब धारा आपने पढ़ी होगी भक्ति काल में अब सूफी काब रचना बतानी है तो नगेंदर के अनुसार बताना है तो जल्दी से बताएं दो सेकंड में आपको तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो वो मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ कि अगर आपके सामने नांग आ जाए नांग आ जाए तो आप हसोगे की दोड़ लगा दोगे है ना अगर अचानक आपके सामने यसे करके नांग आ जाए तो आप हासोगे कि दोर लगा दोगे है ना, दोर लगा देंगे तो नगेंदर के अनुसार जो सूपी काप्ब की पिर्थम रचना है वो हंसा वली है, कौन्सी है हंसा वली, ठीक है याद रख लेना, हसना नहीं है अगर नांगा जाय तो हसना नहीं है दोड लगा दिना है हंसावली है सभी लोग याद रखेंगे ठीक है अंगला बताना है दूस्तू आपको सुंदर बिलास किसका गरंत है सुंदर बिलास तो प्रश्निक्रमां गठा रहा है और दो सेकंडे बिलकुल आप आसानी से बता देंगे अस्ट छाप का कभी नहीं है, अस्ट छाप को जो इस्थापना हुई थी, मैं आपको अभी question पूछूंगा उसका, वो अभी नहीं बता रहा हूं मैं आपसे, तो निवन मैंसे अस्ट छाप का कभी नहीं है बताना है, अस्ट छाप की इस्थापना मैं आपको इतना बता दे र लेकिन कौन नहीं है, नावा दास, जिनकी रचना हमने पढ़ीती कौन सी है, भक्तमाल है ना, भक्तमाल इनकी रचना है और ये नावा दास जो है, ये अश्ट छाप के कभी नहीं है, यानि कि आपका जो उत्तर है, आ नमबर बिल्कु सही हो जाएगा, अब लोग कुम्बन दास की गुरू कौन थे दोस्तों, बल्लबाचार, रामानंद, कभीरदास या बिठलनात, तो अब दोस्तों यहाँ पर बताना है, फस गई ना कैसेट, कि बल्लबाचार के हैं, कि बिठलनात के हैं, तो दोस्तों एक चीज में आपको हिंट दे रहा हूँ, कि अग आपके अंदर अगर बल नहीं होगा, तो आप कुम्ब के मेले में नहीं जा सकते, तो कुम्ब के मेले में बल चाहिए, तो कुम्बन दास की गुरू कौन होगे, बल से वल्लबाचार, यानि कि जो आनममर है, वो आपका बिल्कु सही हो जाएगा, ठीक है, इस परकार से हमारे हिंदी साहित के सही ओरिजनल स्टूडेंट है, वो अच्छाप की स्थापना कभ हुईती, इसका उत्तर, कमेंट में लखेंगे, चेलेंज प्रस्न हैं आपके लिए, ठीक है, हर बंदा लखेगा, और प्रोसाहन के लिए दो सब्द लखेंगे, कि सर इसी परकार के वी तरों तक सेयर करना है, और सोबा है रोज 9 बजे, 9 बज के 30 मिनिट पर, 9 बज के 30 मिनिट पर आपका टिर्की वीडियो जरूर आएगा रोज, तो रोज आपको देखना है, वीडियो को लाइक करना है, और दोस्तों एक छोटा सा अपना क्या है, IAS Study Trick, एक टेलिग्राम अप और सोब नंबर दिया है आपका, 9098609291 ठीक है, इसको आप, इस पर आप मैसेज करेंगे, तो गुरूप की आपको लिंक मिल जाएगी, इंस्टाग्राम में भी जुड़ना है, तो आपको Self Study Classes सुमेच जैन सर्च करना है, ठीक है, फेस्बुक पे आपको सुमेच जैन जैन सर्च करना है, तो आपको सुमेच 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 जैन सर्च करना है, तो आपको सुम